Welcome to Unique Web School. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे पीएचपी स्क्रिप्ट के मदद से आप लोग कैसे blog साइट क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। अगर आप लोग वर्डप्रेस और ब्लॉगर को यूज़ नहीं करना चाहते हो, खुद का पीएचपी स्क्रिप्ट बनाना चाहते हो, कोई भी दूसरा ओपन सोर्स यूज़ नहीं करना चाहते हो, तो इस वीडियो आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा किस तरह से आप लोग एक स्क्रिप्ट बाय करके उस स्क्रिप्ट के मदद से blog वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो। ये जो स्क्रिप्ट है इसका नाम है stories Laravel creative multi language blog, ठीक है। ये जो स्क्रिप्ट है इसको अगर आप लोग परचेस करते हो तो इसकी मदद से आप लोग blog वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो और आपका जो blog है वो एसईओ फ्रेंडली होगा और गूगल में ज़्यादा से ज़्यादा रैंक करेगा। ये स्क्रिप्ट एसईओ फ्रेंडली एक स्क्रिप्ट है। तो अगर आप लोग इसका डेमो वगैरह देखना चाहते हो तो यहाँ पर लाइव प्रीव्यू में क्लिक कीजिए और आपका सामने ये जो इसका जो डेमो है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये जो स्क्रिप्ट है इसका डेमो यहाँ पर ओपन हो रहा है। हम लोग वेट करते हैं इसको डेमो देखने के लिए। यहाँ पर हमारा डेमो आएगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हम लोग इसको न्यू टैब ओपन करके इसको ओपन करते हैं ताकि यहाँ पर ऊपर का जो बार है इसको रिमूव किया जा सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये हमारा डेमो ओपन हो चुका है और इसका जो प्राइस है वो आप लोग देख सकते हो फिफ्टी नाइन डॉलर है। अगर इसको आप लोग डिस्काउंट प्राइस में बाई करना चाहते हो तो अभी कीजिए, फोर्टी वन डॉलर है इसका अभी डिस्काउंट प्राइस है, ठीक है। और इसका जो डेमो है इस तरह का डेमो है, होम पेज लेआउट का इस तरह का बहुत सारा डेमो है, थ्री होम पेज है दिया है, होम पेज का डेमो दिया है, blog का लेआउट इस तरह का होगा। आप लोग खुद ही ये सब कुछ देख सकते हो। तो हम लोग एक होम पेज को ओपन करके देखते हैं। तो इस होम पेज को हम लोग अगर लाइव प्रीव्यू में क्लिक करते हैं तो हम लोग ये जो डेमो है ये देख सकते हैं। तो इस तरह का डेमो है और यहाँ पर ईमेल देकर सब्सक्राइब करने का ऑप्शन है और यहाँ पर मेनू वगैरह है और यहाँ पर लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन है। और यहाँ पर देख सकते हो वियतनाम का लैंग्वेज चेंज हो चुका है। हम लोग इंग्लिश करते हैं, ठीक है, इंग्लिश करते हैं ताकि हम लोग समझ सकते हैं। और यहाँ पर सर्च बार है और यहाँ पर अगर क्लिक करते हो तो यहाँ पर और भी हॉट टॉपिक्स आएगा। और यहाँ पर देख सकते हो आपका जो blog है उसका welcome message दिख रहा है और blog पोस्ट वगैरह इस तरह का आपको दिखेगा। तो इस तरह का पोस्ट आपका सामने आएगा। कोई भी सिंगल पोस्ट को आप अगर हम लोग ओपन करते हैं तो सिंगल पोस्ट इसी तरह का आपको दिखेगा। यहाँ पर आपका जो, जो ऑथर है उसका नाम और यहाँ पर पब्लिशिंग डेट और इसको पढ़ने के लिए कितना टाइम लगेगा वो यहाँ पर दिखाएगा और शेयर बटन भी यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह का अच्छी एक डिज़ाइन का blog साइट आप लोग क्रिएट कर सकते हो बिना किसी वर्डप्रेस की मदद से, ठीक है। इस स्क्रिप्ट को जस्ट आपको बाई करना है और जस्ट इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो इसको अगर आप लोग इंस्टॉल करना चाहते हो, बाई करना चाहते हो तो बाई कीजिए। बाई करने के बाद आपको इंस्टॉल करना होगा। तो इंस्टॉल करने के लिए मेरा ये वीडियो कंटिन्यू कीजिए, ठीक है। तो चलिए इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं वो हम लोग देखते हैं।
इसको इंस्टॉल करने से पहले आपको इसको बाई करके आपको डाउनलोड करना होगा। मैं ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये जिप फॉर्मेट में फाइल दिया हुआ है मुझे। तो ये जो फाइल है इसको हम लोगों को अनजिप करना होगा। तो आप भी जिप फाइल में पाओगे, इसको अनजिप करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आपको जिप फाइल मिलेगा, वो जिप फाइल को अनजिप करना होगा। तो मैं इसको अनजिप करता हूँ राइट बटन क्लिक करके और एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर अगर ओके में क्लिक कर देता हूँ तो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप होना स्टार्ट हो जाएगा। अनजिप होने के बाद इसके अंदर जो भी इंस्टॉलेबल फाइल है उसको हम लोग हमारे जो सर्वर है उसमें अपलोड करके कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो हम लोग वेट करते हैं इसको अनजिप होने तक। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो चुका है। इस तरह का फोल्डर ओपन हो चुका है। इस फोल्डर के अंदर आपको जाना है और यहाँ पर हम लोग जाते हैं और यहाँ पर देख सकते हो ये जो सारा फाइल है इसको हम लोगों को हमारा जो सर्वर है उसमें अपलोड करना है, ठीक है। तो सर्वर में अपलोड करने के लिए हम लोग ये जो सारा फाइल है इसको ऑल सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर राइट बटन क्लिक करके इसको जिप फॉर्मेट में करेंगे। ये आर्काइव में क्लिक कीजिए और यहाँ पर जिप फाइल में क्लिक करके ओके में क्लिक अगर कर दे तो, तो ये जिप फाइल होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए मैं इसको ऑलरेडी जिप फॉर्मेट में किया हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये हमारा जिप फाइल है, इसको मैं ऑलरेडी किया हूँ। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, हमारा जो सर्वर है उसके अंदर अपलोड करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग हमारे सी पैनल को ओपन करते हैं और यहाँ पर हम लोग जाएंगे हमारा फाइल मैनेजर के अंदर। यहाँ पर जाते हैं फाइल मैनेजर के अंदर, ओके। फाइल मैनेजर के अंदर आने के बाद हम लोग जाएंगे पब्लिक एच टी एम एल में। हम लोग यहाँ पर पब्लिक एच टी एम एल में जाते हैं। पब्लिक एच टी एम एल में जाने के बाद हम लोग हमारा जो फाइल है उसको हम लोग अपलोड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जाते हैं पब्लिक एच टी एम एल और यहाँ पर अपलोड बटन में क्लिक कर दीजिए। अपलोड बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर सिलेक्ट फाइल में क्लिक कीजिए और यहाँ पर हम लोग हमारा जो फाइल है उसको अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो फाइल है जिप फाइल है, इसको हम लोग अपलोड कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो फाइल है वो अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है। आप लोग यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो। ये फाइल अपलोड होने के बाद इसको हम लोग फिर से अनजिप करेंगे और आपका जो दिखाएंगे किस तरह से इसको नेक्स्ट प्रोसेस में इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। वेट करते हैं इसको अनजिप होने तक, सॉरी अपलोड होने तक, उसके बाद हम लोग इसका अनजिप करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो seventy four percent, five percent, six percent हो चुका है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो और जल्दी से अपलोड होगा, ठीक है। और यहाँ पर हंड्रेड परसेंट अपलोड हो चुका है, आप लोग क्लियरली यहाँ पर देख सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर गो बैक में जाएंगे। गो बैक में जाने के बाद इसको हम लोग अनजिप करेंगे। ये हमारा फाइल है, इसको हम लोग राइट बटन क्लिक कीजिए, यहाँ पर राइट बटन क्लिक कीजिए, एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक कीजिए और यहाँ पर अगर एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करते हो तो ये सारा फाइल यहाँ पर अनजिप हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा फाइल अनजिप हो चुका है। इसके अंदर क्लोज करते हैं पब्लिक एच टी ओके, सारा फाइल यहाँ पर हमारा आ चुका है, आप लोग क्लियरली देख सकते हो। अभी हम लोगों को क्या करना है, हमारा जो डोमेन है उसको ओपन करना है, ठीक है। तो मेरा डोमेन को मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ। ये रहा हमारा डोमेन, इसको हम लोग ओपन करते हैं और इसको हम लोग रिलोड करते हैं थोड़ा सा। ओके, यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर लेट्स गो में क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर लेट्स गो में क्लिक करता हूँ, ठीक है। लेट्स गो में क्लिक करने के बाद इस तरह का आपको ऑप्शन दिखाएगा और यहाँ पर सारा जो रिक्वायरमेंट फाइल है, आपका पीएचपी वर्जन है, सब कुछ यहाँ पर सही है। तो हम लोग यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन में क्लिक करते हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो ऐप्स का नेम है, आपका जो वेबसाइट का नेम है वो यहाँ पर डालना है, आपका साइट का टाइटल। तो मैं यहाँ पर क्या डालता हूँ, मेरा Unique Web School यही डाल देता हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल का नाम यही डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर हमारा जो यूआरएल है उसको देता हूँ, यहाँ पर इसे कॉपी करके यहाँ पर दे सकते हो, यहाँ पर ऑटोमेटिकली आएगा। उसके बाद डाटाबेस कनेक्शन में माई एस क्यू एल यहाँ पर यही रहेगा। डाटाबेस होस्ट इसको क्लोज करना है, यहाँ पर इसको क्लोज करना है और यहाँ पर डालना है लोकल होस्ट। और डाटाबेस पोर्ट को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर database name, database user name और डाटाबेस पासवर्ड डालना है, ठीक है। तो इसलिए आपको डाटाबेस क्रिएट करना होगा। तो चलिए हम लोग डाटाबेस को क्रिएट करते हैं और यहाँ पर डालते हैं। चलिए इस बार हम लोग डाटाबेस क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे, ठीक है। तो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए हम लोग जाएंगे हमारे सी पैनल के अंदर, मेन सी पैनल के अंदर। उसके बाद हम लोग जाएंगे यहाँ पर देखेंगे डाटाबेस नाम का ऑप्शन हम लोग यहाँ पर फाइंड करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो डाटाबेस नाम का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको जाना है माई एसक्यूएल डाटाबेस, ठीक है। यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको डाटाबेस क्रिएट करना है और उसके बाद डाटाबेस का जो यूज़र है वो भी क्रिएट करना है और डाटाबेस और यूज़र को दोनों को कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्रिएट न्यू डाटाबेस, यहाँ पर हम लोग डाटाबेस का नाम देंगे। हम लोग क्या नाम देंगे, हम लोग यहाँ पर Unique Web School यही नाम दे देते हैं, ठीक है। हमारा यूट्यूब चैनल का नाम देते हैं, आप लोग कुछ भी नाम यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ, ये हमारा डाटाबेस का नेम है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट डाटाबेस यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट डाटाबेस में और यहाँ पर हमारा जो डाटाबेस है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसको आप लोग सेव कर लीजिएगा। तो हम लोग गो बैक में जाएंगे और यहाँ पर डाटाबेस के लिए डाटाबेस यूज़र क्रिएट करेंगे। इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एडिट न्यू यूज़र, ठीक है, तो यहाँ पर यूज़र नेम है, आप लोग कुछ भी यहाँ पर यूज़र नेम दे सकते हो। मैं यहाँ पर नाम टाइप कर देता हूँ, यही नाम U S E R user दे देता हूँ। ये हमारा यूज़र नेम है और इसके लिए हम लोगों को पासवर्ड क्रिएट करना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर अगेन पासवर्ड दोबारा से आपको टाइप करना है। ठीक है, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पासवर्ड को जनरेट करेंगे, इसलिए यहाँ पर पासवर्ड जनरेटर में क्लिक करते हैं और ये जो पासवर्ड हम लोग को जनरेट करके दिया है इसको कॉपी करेंगे, यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर हम लोग दे देते हैं। ठीक है, हमारा पासवर्ड को यहाँ पर सेव करते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ पर I have copy में क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूज पासवर्ड में क्लिक करना है तो आपका पासवर्ड यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट यूज़र में क्लिक करना है। यहाँ पर क्रिएट यूज़र यहाँ पर क्लिक करना है तो आपका जो यूज़र है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, तो ये रहा हमारा यूज़र। तो ये जो यूज़र है और हमारा जो डाटाबेस हम लोग क्रिएट किया है उसको कनेक्ट करना है, तो इसलिए हम लोग गो बैक में जाएंगे और यूज़र और डाटाबेस को कनेक्ट करेंगे। इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर एडेड यूज़र टू डाटाबेस यहाँ पर आपको दिखेगा, यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। इसलिए हम लोग हमारा जो डाटा यूज़र है उसको सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस को सिलेक्ट कर देते हैं, ये हमारा डाटाबेस है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर एडेड में क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर एडेड में क्लिक कर देता हूँ। एडेड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑल में टिक मार देना है और यहाँ पर मैक्स चेंज में अगर आप लोग क्लिक कर देते हो तो ये आपका डाटाबेस और डाटाबेस यूज़र कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो यूज़र और डाटाबेस है इसको कॉपी करना है, यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर कॉपी कर ले हैं और उसके बाद यहाँ पर हम लोग सेव करेंगे हमारा नोटपैड के अंदर। ठीक है, ओके, डाटाबेस क्रिएट करने के बाद यहाँ पर हम लोग डाटाबेस का नाम देते हैं। तो ये रहा हमारा डाटाबेस, इसको हम लोग कॉपी करेंगे, यहाँ से हमारे डाटाबेस को कॉपी करते हैं, यहाँ पर डालते हैं डाटाबेस यूज़र नेम। तो ये रहा हमारा डाटाबेस यूज़र नेम, इसको कॉपी करते हैं, यहाँ पर डालते हैं। और डाटाबेस पासवर्ड, तो डाटाबेस पासवर्ड में डाटाबेस पासवर्ड को कॉपी करना है और यहाँ पर डालना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग फिर से कॉपी करते हैं और यहाँ पर डालते हैं डाटाबेस पासवर्ड। उसके बाद आपको यहाँ पर इंस्टॉल बटन में क्लिक करना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर इंस्टॉल बटन में क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर इंस्टॉल। ओके, हमारा यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। सॉरी, यहाँ पर और भी चीज़ें बाकी है। यहाँ पर आपका एडमिन अकाउंट क्रिएट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम देना है, मेरा फर्स्ट नेम, मेरा लास्ट नेम और यहाँ पर आपका यूज़र नेम यही देता हूँ, मेरा यूज़र नेम, मेरा ईमेल यहाँ पर डालता हूँ और यहाँ पर पासवर्ड। ठीक है, तो मैं यही पासवर्ड देता हूँ, तो आपका मर्जी, आप जो पासवर्ड देना चाहते हो यहाँ पर दे सकते हो। तो मैं यहाँ पर देता हूँ कन्फर्म पासवर्ड में क्लिक करके यहाँ पर क्रिएट में क्लिक करता हूँ, यहाँ पर मैं क्रिएट में क्लिक करता हूँ तो हमारा जो अकाउंट है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा।
और हमारा जो स्क्रिप्ट है वो भी सक्सेसफुली यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो स्क्रिप्ट है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। हम लोग अगर यहाँ पर क्लिक करके ओपन करते हैं तो हमारा वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पर लॉगिन करने का ऑप्शन आएगा और यहाँ पर अगर वेबसाइट को ओपन करना है तो आप लोग यहाँ पर आपका जो यूज़र नेम और पासवर्ड देकर यहाँ पर लॉगिन कर सकते हो। मैं लॉगिन कर देता हूँ, ठीक है। अगर वेबसाइट को ओपन करना है तो सिर्फ आपका डोमेन को ओपन करना है तो आपका वेबसाइट आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और मेरा डोमेन यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। मैं इसको गेस्ट में ओपन करता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं एडमिन एरिया में उस ब्राउज़र से लॉगिन किया हूँ तो इसको मैं यहाँ से मेरा वेबसाइट को ओपन करता हूँ गेस्ट में आकर, ठीक है। आपको दिखाता हूँ कैसा इंस्टॉल करने के बाद मेरा साइट दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो साइट है वो ओपन हो चुका है। तो अभी आपको क्या करना है, ये सब मेनू वगैरह चेंज करना है, यहाँ पर लैंग्वेज वगैरह देना है और सब कुछ यहाँ पर चेंज वगैरह करना है। यहाँ पर देख सकते हो पिक्चर भी हट गया है, यहाँ पर पिक्चर लगाना है आपको पोस्ट के अंदर, सारा पोस्ट को डिलीट करना है और आपका पोस्ट राइट करना है। यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर इसको कस्टमाइज करना है आपको। तो इसको क्लोज करते हैं और एडमिन एरिया में जाते हैं और यहाँ पर देख सकते हो ये हमारा एडमिन एरिया है, वेलकम दिख रहा है, तो इसको हम लोग क्लोज करते हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर नोटिफिकेशन वगैरह आएगा। यहाँ पर कितने यूज़र आपका साइट में रजिस्ट्रेशन करेगा उसका नोटिफिकेशन, पोस्ट करेगा उसका नोटिफिकेशन यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको अगर चेंज करना है तो कैसे चेंज करोगे वो जानने के लिए कमेंट कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अगर आपको ये वाकई में जानना है तो मैं इसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा, कैसे इसको लोगो वगैरह चेंज करते हैं, कैसे blog पोस्ट लिखते हैं और कैसे सेटिंग वगैरह करते हैं, ये सारा कुछ जानने के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मैं नेक्स्ट वीडियो आपको बना के दे दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा जो यूनिक स्कूल यूट्यूब चैनल इसको सब्सक्राइब करके हमारा साथ बने रहिए। थैंक्स।